Hello CMA inter वाले students, today today's video is for you all. I know आप लोग थोड़े से बहुत टाइम से, थोड़े भी नहीं, बहुत टाइम से वेट कर रहे थे। CA foundation का स्टडी प्लान आ गया था, CMA foundation का स्टडी प्लान आ गया था। बस मैम इंटर के लिए कब ला रहे हो, इतने सारे क्वेश्चंस थे मेरे पास एंड I had told कि मैं लाऊंगी, सबको सबको चांस मिलेगा, सबको अच्छा स्टडी प्लान मिलेगा। And today I am here to discuss CMA inter group 2 का स्टडी प्लान। वीडियो को लास्ट तक देखें, बहुत ज़्यादा अच्छा स्टडी प्लान है, आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा पढ़ाई करने के लिए। लेटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया था सीएमए के एग्जाम डेट्स को लेके, राइट? I hope आप लोगों ने वो देख लिया होगा, एक्सपेक्टेड डेट्स आपके एग्जाम के वो वीडियो में डाले हुए हैं मैंने। सो अब हमारे पास टाइम है पढ़ने के लिए। अब हमारे पास अगर टाइम है पढ़ने के लिए तो हमको उसको सही डायरेक्शन में यूज़ करना है, ऐसे ही ब्लाइंडली कोई भी सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है। सो फॉर this reason आज मैं आपके लिए एक स्टडी प्लान लाई हूँ। और पहले देखो, स्टडी प्लान में आपको पूरा अभी एक महीने का, सवा महीने का नहीं दे सकती। उसका रीज़न ये है कि वो फॉलो नहीं होता है। कभी भी छोटे छोटे पार्ट्स में आप चीज़ें करोगे तो वो इजीली फॉलो हो जाती है। अगर मैं पूरा एक साथ चंक दे दूँ तो कहीं ना कहीं वो एक आध दिन रह जाएगा, हम प्रोक्रेस्टिनेट कर लेते हैं, यार बाद में कर लेंगे, कल कर लेंगे, है ना एक महीना, एक महीने में ये कवर करना है ना, कर लेंगे। This is the reason कि हमने जो हमारा इतना बड़ा टारगेट है उसको चंक्स में, छोटे छोटे बाइट्स में ब्रेक किया है, राइट? छोटे छोटे बाइट्स में जब हम उसको खाएंगे तो हम उसको डाइजेस्ट कर सकते हैं। तो this is the reason आज आपके पास ये तीन सब्जेक्ट का स्टडी स्ट्रैटेजी है and this is your lap one. हम अलग-अलग लैप में आपका पूरा रिवीजन कवर करेंगे, आपको कैसे पढ़ना चाहिए। पहला लैप हम आज कवर करेंगे। आपका जो पहला लैप है उसके अंदर हमको ये थ्री सब्जेक्ट्स कवर करना है, costing, accounts and FM. Costing, accounts and FM, ये थ्री सब्जेक्ट्स आज हम लोग यहाँ पे इसका रिवीजन प्लान देखेंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके डे को फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है। कितने पार्ट्स में? फोर पार्ट्स में। मैंने आपको बोला है ना, इसे ब्लाइंडली नहीं पढ़ना है। जब जो सब्जेक्ट आया उतने घंटे पढ़ रहे, किसी दिन अच्छा मूड है हमने कॉस्टिंग बहुत आज पढ़ लिया, किसी दिन मूड नहीं है कॉस्टिंग पढ़ा ही नहीं, उससे लिंक टूटता है, उससे फ्लो भी टूटता है। तो एक टारगेट हमने सेट कर लिया कि पहले हमको कौन से सब्जेक्ट डील करने हैं, कॉस्टिंग, एफएम, अकाउंट्स। अब आपको अगर कॉस्टिंग डील करना है, एफएम डील करना है, अकाउंट्स डील करना है, तो बाकी सब्जेक्ट को थोड़ा साइड में रखो। मेरे को पता है और भी सब्जेक्ट है, ओएम है, एसएम, ये सारे सब्जेक्ट आप साइड में रखेंगे। मेरे को अच्छे से पता है कितने सब्जेक्ट है एंड I also no हमको कौन से सब्जेक्ट से स्टार्ट करना चाहिए। तो हम स्टार्टिंग में ये तीन सब्जेक्ट उठा रहे, बाकी के भी उठाएंगे लेटर ऑन। मैं भूली नहीं हूँ, मेरे को अच्छे से पता है। फेज वन यानी आपका जो डे है, ये डे के कितने पार्ट्स किए हैं मैंने यहाँ पे, आपके डे के फोर पार्ट्स किए हैं। Your day has been divided into four parts, four phases जिसको मैं बोलती हूँ, phase one, phase two, phase three and phase four. Phase one में हम करेंगे कॉस्टिंग का subject which will be for two hours, ठीक है। ये दो घंटे के बीच में कोई ब्रेक नहीं लेना है। फेज वन और फेज टू के बीच में ना ये जो मैंने गैप छोड़ा ही है ब्रेक के लिए, जहां जहां आपको ब्रेक दिख रहा है आपको इधर इधर आप ब्रेक ले सकते हो, बराबर है। लेकिन फेज वन के बिटवीन में नो ब्रेक। एक बार फेज टू चालू हो गया नो ब्रेक, राइट। तो आपको फेज वन में कॉस्टिंग खत्म करना है, फेज टू में आप लोगों को अकाउंट्स ये सब्जेक्ट से डील करना है। फेज थ्री में अब दो हमने प्रैक्टिकली डील कर लिया, फेज थ्री में हमको एक्सक्लूसिवली ध्यान देना है थियोरी और ऑब्जेक्टिव पे। कौन से थियोरी कौन से ऑब्जेक्टिव, ये देखो मैंने आपको पूरा प्रॉपर प्लान दिया है, थोड़ा पेशेंस रखो, वीडियो को आगे देखो, अभी बात समझो। फेज थ्री में हमको थियोरी ऑब्जेक्टिव करने हैं क्योंकि थियोरी और ऑब्जेक्टिव्स ऐसी चीजें जो हर बच्चा इग्नोर करता है। I know you all, तुम लोग उसको मतलब इतना निग्लेक्ट कर देते हो जैसे वो पेपर में आता ही नहीं। और ये one of the most important part है पेपर का, ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव मार्क्स का जो ये आपका एफएम कॉस्टिंग की बात कर रही हूँ मैं। और अगर हम न्यू पेपर पैटर्न की बात करें, अगर आप लोगों ने समझा होगा, देखा होगा, तो इतनी सारी थियोरी आ रही है, ऑब्जेक्टिव्स आ रहा है, तो आप इसको निग्लेक्ट नहीं, इनफैक्ट अब इस पे ज़्यादा ध्यान देने का टाइम आया है, इसलिए मैंने पूरा एक फेज इसके लिए एलोकेट किया है। And the fourth phase will be FM financial management का, राइट। आपका कॉस्टिंग एफएम मिला के हंड्रेड मार्क्स को आता है, अकाउंट्स ऑडिट एक अलग सब्जेक्ट है, और फेज थ्री के लिए मैंने आपको सिर्फ थियोरी एलोकेट की है, राइट। तो टू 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 ऐसे एट आवर्स दिन में, इफेक्टिवली एट आवर्स। हमारे पास तो बहुत घंटे, हम पंद्रह घंटे भी बैठ सकते हैं, तुम बैठो कितने भी आवर्स, हमको इफेक्टिवली पढ़ाई, अगर तुम दस घंटा बैठोगे तब जाके इफेक्टिवली आठ घंटे की पढ़ाई होती है, ग्यारह घंटा बैठोगे तो आठ नौ घंटे की पढ़ाई होती है। अगर तुम सिटिंग ही आठ घंटे की देंगे तो उसमें बीच में तुम कुछ स्क्रॉल करते बैठे हो, किसी ने आवाज़ दे दिया है, भूख लग गई है, ये सब चक्कर में क्या होगा ना, आठ घंटे की पाँच घंटे हो जाएगी। तो ये इफेक्टिव आठ घंटे है, राइट। मैम आप हमको ऐसे क्यों नहीं बोल रहे हो कितने बजे उठना है, कितने बजे सोना है, ये सब नहीं करना है बेटा। क्यों? क्योंकि कोई और कितने बजे उठता है, मैं हर टाइम टेबल में यही बात समझाती हूँ बच्चों को कि तुम्हारा उठने का टाइम और उसका उठने का टाइम और जो वहां बैठे उस सबका अलग-अलग होता है। मैं एक स्ट्रिक्ट वार्निंग नहीं दे सकती कि you should wake up by five A M, you should wake up by six A M, ऐसे नहीं होता है। कोई नाइट आउल से रात में पढ़ते हैं, कोई अर्ली बर्ड से सुबह सुबह पढ़ते हैं, तो मैं ये नहीं दे सकती। मैं आपको इतना ज़रूर दे सकती हूँ कि मैंने आपको चार पार्ट में, अब तुम फिल इन द ब्लैंक करो ना, तुम जनरली कितने बजे उठते हो, यहाँ पे वो टाइम डालो, दो दो घंटे के स्लॉट डालो, राइट।
ऐसे करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तुमको फिल इन द ब्लैंक करना है। Clear? Now this is your 10 days का टाइम टेबल जो तुम लोगों को पूरा, मतलब जितना हो सकता है 10 दिन में हम उसको उतना यूटिलाइज करेंगे। आपका फेज 1, फेज 2, फेज 3 एंड फेज 4, ऐसे मैंने इसको डिस्ट्रीब्यूट किया है। अब डे 1 में आपको करना क्या है, लर्निंग कर्व वाला चैप्टर। मैम ये तो 6 मार्क का है, वो भी ऑप्शन, ऑप्शन एज इन वो आता है एक आध अटेम्प्ट में, एक आध अटेम्प्ट में नहीं भी आता है। आप चालू तो इससे करो ना, एक चैप्टर खत्म होता है, छोटा सा चंक हम कॉस्टिंग का खत्म करेंगे। बेटा मेरे को अच्छे से पता है, I am the teacher of costing, so I know कौन से चैप्टर का कितना इंपॉर्टेंस है डिटेल में, मेरे से अच्छा ये कोई नहीं समझ सकता है। तो तुम टेंशन नहीं लेने का, इसको क्वेश्चन नहीं करने का, बस फॉलो करने का, इतना करना। You give your hard work, I will give the best strategy, you have to follow that. हम मिलके काम करेंगे तो आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, राइट? तो ये आपका कॉस्टिंग का आपको सबसे पहले क्या करना है, लर्निंग कर्व। 30 मिनट्स क्या दे रहे हो, सिर्फ 30 मिनट में खत्म करना है? नहीं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या बोलती हूँ, ट्रेजर बॉक्स है आपका, इसके अंदर जाओगे लिंक्स मिलेंगे cma inter के, cma inter के ग्रुप 2 के आपको कॉस्टिंग के, एफएम के, अकाउंट्स के रिवीजन लेक्चर हम डाल चुके हैं, और वो सिर्फ रिवीजन ऐसे ऊपर ऊपर से नहीं लिया है यार, मैं खुद कॉस्टिंग एफएम सिखाती हूँ, मैंने इतने डिटेल में लिया हुआ है ना, मैंने कॉन्सेप्ट भी सिखाया, उस पर क्वेश्चन भी लिए हैं। So I have taken it in very much detail and so as Tejas sir for accounts. तो आपको कॉस्टिंग एफएम जब आप रिवाइज कर रहे हो ना, मैंने आपको टाइम टेबल ऐसे बना के दिया है कि आप लेक्चर भी देख सकते हो, उसके बाद आप उसकी पढ़ाई भी कर सकते हो, पास पेपर भी सॉल्व कर सकते हो, आरटीपी एमटीपी भी सॉल्व, सब सॉल्व करेंगे हम, सब कुछ सॉल्व करेंगे यही टाइम टेबल में, राइट। तो अभी आपको सबसे पहले कौन सा चैप्टर करना है, लर्निंग कर्व का चैप्टर स्टार्ट करेंगे आप डे 1 पे। उसका 30-40 मिनट्स का लेक्चर है, पर हमने कॉस्टिंग को तो 2 घंटे दिए हैं, तो बचे हुए टाइम में क्या करना है आपको, बचे हुए टाइम में आपको उसका पास्ट पेपर, एमटीपी, आरटीपी खत्म करने हैं। जो मेरे वाले स्टूडेंट्स हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, जो मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों को करना क्या है ना, आपके महासंग्राम पे आना है। क्या करना है आपके महासंग्राम, क्या है महासंग्राम हमारे, हमारी compilation of all the past papers, MTPs, RTPs, module की जो क्वेश्चन मेरे को रेलेवेंट लगे, पास्ट पेपर, एमटीपी, आरटीपी, तो हर क्वेश्चन मैंने इसके अंदर डाला हुआ है, वो भी चैप्टर वाइज कंपाइलेशन है। This is for example your leverage का महासंग्राम, पहले मैंने सारे पास्ट पेपर्स डाले हैं, फिर मैंने आपके क्या स्टार्ट किए, एक मिनट चलने दो, आगे चलने दो। देखो मॉक टेस्ट पेपर डाले हैं, अटेम्प्ट वाइज डाले हैं। तो जो मेरे रेगुलर, ये मैंने कॉस्टिंग एफएम सबके लिए, सबके स्टूडेंट, सब मैं सब्जेक्ट की बात कर रही हूँ, सबकी महासंग्राम है। तो जो मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स है, तुम लोग को क्या करना है, लर्निंग कर्व का तुम मेरा रिवीजन देखोगे, उसके बाद तुम महासंग्राम खत्म करोगे। और जो रेगुलर बैच की नहीं है, तुम टेंशन मत लो ना यार, पास पेपर हेडेक है वो मैं समझ सकती हूँ, वो हेडेक हटाने के लिए ही मैंने महासंग्राम पास पेपर भी डाउनलोड करो, एमटीपी भी डाउनलोड करो, पीडीएफ में स्क्रॉल करते बैठो। I totally understand it is very difficult, that is why we have made up this Mahasangram. But regular बच्चे तुम तो फायदा उठाओ, बाकी के बच्चे अपने इधर उधर जहां से भी है अपने पास पेपर एमटीपी आरटीपी प्रैक्टिस करके लो। इस तरह से डे वन में आपका लर्निंग कर्व खत्म हो जाएगा। लाइकवाइज आप बैंकिंग का एक घंटे का लेक्चर, एक ही घंटे का लेक्चर है बैंकिंग का, वो देख सकते हो कहाँ पे, यूट्यूब, इसके सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आप क्या रिवाइज करोगे डे वन महासंग्राम। मैं ये नहीं बोल रही हूँ लेक्चर देखो, हमको बहुत अच्छे से आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप आपकी बुक से इसको प्रैक्टिस कर लेंगे, राइट। मेरा सजेशन है लेक्चर देखो, रिवाइज हो जाएगा। डे वन पे जो ऑब्जेक्टिव वाला स्लॉट है ना, उसके अंदर आपको लर्निंग कर्व के, लर्निंग कर्व के क्या खत्म करना है आपको, उसके ऑब्जेक्टिव्स और थियोरी खत्म करके लेनी है। और, और एफएम का क्या करना है आपको, सिमिलरली लेवरेज का एक पौने दो घंटे दो घंटे का रिवीजन लेक्चर है, वो देख के लेना है, राइट। अब आप लेवरेज का लेक्चर देख लोगे, उसमें आपका पूरा डिटेल में मैंने लेवरेज कवर किया हुआ है, रिवीजन सम से छह से सात सम ऑलमोस्ट हर चैप्टर में है। सो, इस सीक्वेंस में आप learning curve, banking, learning curve के ऑब्जेक्टिव्स और लेवरेज, इतना पार्ट आप क्या करोगे डे वन में खत्म करोगे। फिर आप आओगे डे टू पे, एक नंबर डे वन में हमारा बहुत सारा खत्म हो गया, बहुत सारा खत्म हो गया, ऑब्जेक्टिव्स के साथ खत्म हो गया। अब आप आओगे आपके डे टू पे, डे टू पे आप मेरा मार्जिनल का देखो ढाई घंटे का लेक्चर है रिवीजन का, पूरा एक दिन में नहीं देखना है, मत देखो ना, डेढ़ एक घंटे का देखो, डेढ़ एक घंटे का, क्योंकि मैंने मार्जिनल को तीन दिन एलोकेट किए हैं, राइट। तो आप उसको डिवाइड कर लो, आप दो दिन में लेक्चर देखो, तीसरे दिन में उसका पास्ट पेपर वगैरह देखो मैंने दिया है, मेरा प्लान क्या है, तुम एक दिन बैठो ढाई घंटे का पूरा लेक्चर देख के लो, राइट। और उसके बाद दो दिन, एक दिन सारे पास्ट पेपर्स को दो क्योंकि इसके पास्ट पेपर्स ज्यादा है, और एक दिन फिर आरटीपी, एमटीपी और आपको और जहां से भी सॉल्व करना है, वर्कबुक होती है वो सॉल्व कर लेना। इस तरह से हमारे डे टू, डे थ्री, डे फोर में मार्जिनल खत्म होगा। अगर मैं अकाउंट्स में आ रही हूँ, डे टू में आपको क्या करना है, पिछले दिन बैंकिंग किया था ना, उसको अपने को डे टू में उसका महासंग्राम, जैसे मैंने आपको अभी ये महासंग्राम बताया था कॉस्टिंग का, वैसे ही एफएम का बना हुआ है, ये आपका एफएम का दिखाया मैंने, वैसे ही कॉस्टिंग का है, वैसे ही अकाउंट्स का है। तो रेगुलर स्टूडेंट्स आप लोग महासंग्राम उठाएंगे, बैंकिंग का चैप्टर करेंगे। Non regular students past paper MTP RTP download करो और वो प्रैक्टिस जरूर करो, छोड़ने का नहीं।
और ऑब्जेक्टिव में क्या करना है अब आपको, कल आपने लेवरेज किया था सम्स, आज उसका आप ऑब्जेक्टिव कवर करेंगे। बहुत साइंटिफिकली डिजाइन किया है यार, मैंने बहुत मेहनत से टाइम टेबल बनाया, ऐसे ही कुछ ब्लाइंडली मैंने लिख के नहीं दे दिया है, हाँ मेरे को ये टाइम टेबल लेके आना है तो मैं कुछ तो लिख के दे दूंगी। आपको समझ रहे हो इसमें कितनी मेहनत की है, मैंने टेक्निकली सोचा है क्या कि पिछले दिन बैंकिंग हुआ है तो उसका नेक्स्ट डे वापस रिवीजन होना मांगता है, इसलिए मैंने उसका महासंग्राम दूसरे दिन दिया है। लेवरेज पिछले दिन किया था, दूसरे दिन वो वापस रिवाइज होना मांगता है, इसलिए उसके ऑब्जेक्टिव्स मैंने वैसे दिए हुए हैं, राइट। और डे टू पे आप क्या करोगे, सेम ये जो मैंने आपको दिखाया लेवरेज का आप महासंग्राम सॉल्व करके लोगे, राइट। इस तरह से हम डे थ्री पे मार्जिनल करेंगे, इंश्योरेंस एक घंटे का अप्रॉक्स लेक्चर है वो देखेंगे, मार्जिनल की थियोरी करेंगे हम लोग, और, और एफएम में कॉस्ट ऑफ कैपिटल का डेढ़ घंटे का लेक्चर देखेंगे। ये हो गया आपका डे थ्री। फिर हम आएंगे डे फोर पे। डे फोर पे क्या करना है आपको, मार्जिनल खत्म करना है। अब ये जो है ना तीन दिन मार्जिनल, आज मार्जिनल आप खत्म करोगे, इंश्योरेंस जो कल पढ़ा था फिर उसका महासंग्राम करोगे। आज आप मार्जिनल चैप्टर के सिर्फ एमसीक्यू, मार्जिनल चैप्टर बड़ा है, उसके थ्योरी भी है, एमसीक्यू भी है, इसलिए मैंने दो दिन अच्छे एलोकेट किए, तुम पढ़ो लेट लेट के अच्छे से पढ़ो उसमें, लेकिन मार्क्स लाओ, क्योंकि रिसेंट अटेम्प्ट में ना जनरली मार्जिनल बारह मार्क को आता है, रिसेंट अटेम्प्ट में और छह यानी कि अठारह मार्क को आया था मार्जिनल, थोड़ा ध्यान देना उस पर। तो ये मार्जिनल आप दो दिन में उसके ऑब्जेक्टिव्स खत्म करोगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल एक दिन लेक्चर और एक दिन उसका पास पेपर महासंग्राम करोगे। फिर हम डे फाइव पे आए। अब आप कॉस्टिंग का ट्रांसफर प्राइसिंग को देखो, मैंने वापस से डे फाइव डे सिक्स दो दिए हैं, एक दिन एक घंटे का लेक्चर है, एक घंटे का लेक्चर है और एक घंटा उसको पढ़ने में जाता है, दूसरे दिन आप उसका महासंग्राम करोगे। अकाउंट्स में मैंने आपको कैश फ्लो स्टार्ट करवाया है फाइव सिक्स डेज, ये दो दिन आप क्या करोगे, कैश फ्लो करोगे। ऑब्जेक्टिव्स अब मैंने आपको देखो एफएम का करवा दिया है, थोड़ा सा कॉस्टिंग का करवा दिया है। अब हम स्टार्ट करेंगे अकाउंट्स में भी ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, थियोरी आती है, तो बैंकिंग इंश्योरेंस के ऑब्जेक्टिव थ्योरी खत्म करके लो। एफएम में आप स्टार्ट करेंगे कैपिटल स्ट्रक्चर, डे टू पे आप उसका महासंग्राम करेंगे, राइट। डे सिक्स पे आपने पिछले वाले दिन के जो भी चैप्टर्स थे उसका आपने क्या कर लिया है, महासंग्राम वगैरह सॉल्व कर दिया और एक कॉस्ट ऑफ कैपिटल के ऑब्जेक्टिव्स कर लिए, right. Similarly day seven day eight budget को दिया है, एक दिन लेक्चर एक दिन महासंग्राम। ओके, यहाँ पे मैंने डिविडेंड, एफएम में डिविडेंड एक दिन लेक्चर एक दिन महासंग्राम। स्केड्यूल थ्री का जो लेक्चर है ना बेटा वो चार घंटे का है, तो वो एक दिन में मत खत्म करो, वो लेक्चर दो दिन में खत्म करो। और ये दो दिन आप किसके ऑब्जेक्टिव करोगे, एक दिन ट्रांसफर प्राइसिंग छोटा सा है, थ्योरी भी है पर उसके अंदर, और एक दिन बजट करोगे। अब हम लास्ट के टू डेज पे आए हैं, डे नाइन पे हम क्या करेंगे, कोई नया चैप्टर नहीं उठाएंगे कॉस्टिंग का। रिवीजन भी क्यूमुलेटिव रिवीजन बहुत नेसेसरी है, मैं तो टोटली क्यूमुलेटिव रिवीजन पे रिलाई करती हूँ। क्यूमुलेटिव रिवीजन करेंगे किसका, डे नाइन पे लर्निंग कवर, मार्जिनल Revise करो, लर्निंग का 15-20 मिनट में Revise हो जाएगा। है ही क्या उसमें, आपको बस वो चेक करना है, मल्टीप्लाई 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 2 4 8 16। और मार्जिनल अच्छे से Revise करो, दो ढाई घंटा। डे 9 कॉस्टिंग करो। डे 10 पे बजट और ट्रांसफर प्राइसिंग, यानी अभी तक हमारा पूरा कॉस्टिंग सिर्फ स्टैंडर्ड अगर मैं छोड़ू 12 मार्क का, तो हमारा कॉस्टिंग पूरा 38 मार्क्स का 10 दिन में कवर हो रहा है विद ऑब्जेक्टिव्स। स्केड्यूल थ्रू 3 मैंने आपको बोला था 2 दिन उसके लेक्चर देखो, तीसरे दिन क्या करोगे उसका आप कंपाइल महासंग्राम करोगे, आप पास पेपर एमटीपी आरटीपी डाउनलोड करके। और डे 10 पे क्या करना है, कैश फ्लो Revise करना है, सिर्फ कैश फ्लो, एक ही चैप्टर Revise करना इंपॉर्टेंट है, कंपलसरीली आता है, इसलिए उस पर स्ट्रेस दे रही हूँ मैं, क्योंकि बाकी तो यार मैंने आपको अकाउंट्स ऑन पर्पस इजी कराया क्योंकि अपना कॉस्टिंग एफएम बहुत हैवी चल रहा था वो टाइम पे। अगर मैं अकाउंट्स भी आपको कंपनी दे दी थी तो लग जाती थी, वो बैलेंस आउट करना पड़ता है, मैंने बोला ना सोच के बनाया हुआ टाइम टेबल है, राइट। अच्छा, ऑब्जेक्टिव में क्या करना है, कैपिटल स्ट्रक्चर और डिविडेंड के बहुत कम ऑब्जेक्टिव्स है। ये देखो, मैं रेगुलर बैच के स्टूडेंट्स जो है तुमको तो ऑब्जेक्टिव के लेक्चर्स भी दिए हैं मैंने, ये बुक के साथ तुमको ये बुक मिली हुई है ऑलरेडी, तुमको महासंग्राम भी मिली हुई है। दिस इज माय ऑब्जेक्टिव्स की बुक जहां पे चैप्टर वाइज सारे पास पेपर, एमटीपी, आरटीपी, जो इंस्टीट्यूट का कंपाइलर होता है बिट एमसीक्यू, वो सब यहाँ पे चैप्टर वाइज है। देखो ये मार्जिनल कॉस्टिंग है, सारे पास्ट पेपर यहाँ पे सिर्फ मार्जिनल है। मैंने हर एक चैप्टर की बहुत मेहनत से ये ऑब्जेक्टिव की भी बुक बनाई हुई है। रेगुलर बैच तुम्हारे पास इसके मेरे खुद के लेक्चर्स भी है, कॉस्टिंग एफएम अकाउंट सब सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव्स के लेक्चर है तुम्हारे पास, तो तुम लेक्चर के साथ इसको Revise कर लो ना, तुम्हारा तो रिविजन हो जाएगा। और जिनके पास नहीं है बेटा आप लोग को वही करना पड़ेगा, डाउनलोड करें इधर उधर से जितने भी पास पेपर और ये सब है, और उसके ऑब्जेक्टिव्स आप पढ़ के लेंगे। I am so sorry, पर आपको वो करना पड़ेगा। जो रेगुलर बैच है तुम फायदा उठाओ, तुम्हारे ऑब्जेक्टिव की बुक उठाओ और चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव्स वाले कॉलम में मैंने जो जो दिया है वो करके लेंगे। तो आप कैपिटल स्ट्रक्चर और डिविडेंड का करो। एफएम में क्या करना है, एफएम भी मैं चारों चैप्टर 2 दिन में Revise कराई हूँ। डे 9 पे आपको cost of capital, capital structure revise करना है, और डे 10 पे जो पहले चैप्टर किया था ना लेवरेज और डिविडेंड। तो इस तरह से आपका डे 10 में आपको सब कुछ क्या करना है, Revise करना है। तो अपन ने जितने भी चैप्टर्स किए, मतलब कॉस्टिंग में मैंने 38 मार्क्स का आप लोगों को थ्योरी, ऑब्जेक्टिव, प्रैक्टिकल सबका रिवीजन प्लान दे दिया। एफएम के 4 चैप्टर दिए, 24 से 28 30 मार्क्स के लिए आते हैं। जैसे पिछले अटेम्प्ट में लेवरेज 3 क्वेश्चन आ गए थे, 18 मार्क्स हो गया था, जनरली वो 6 टू 12 आता है। अकाउंट्स का 20 से 26, यानी टोटल 80 से 90 मार्क्स का आपका सिलेबस कितने दिन में खत्म हो रहा है, 10 डेज में खत्म हो रहा है आपका सिलेबस, ठीक है।
आगे का टाइम टेबल का क्या चाहिए ना, आगे का टाइम टेबल वीडियो को 200 लाइक्स मांगता है। वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड से क्योंकि सबको ज़रूरत है। मैं आपसे और कुछ नहीं मांग रही हूँ, मैं सारी मेहनत कर रही हूँ, तुमको लेक्चर्स भी दिए हैं सारे, ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स दे दिए, स्टडी प्लान दे रही हूँ, सारे अपडेट दे देती हूँ जैसे भी आते हैं। तुमको करना क्या है, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन प्रेस करके रखो, आगे का वीडियो जब भी आएगा तुमको पता चलेगा। और ये वीडियो शेयर करो जितना कर सकते, सबकी मदद करो। वीडियो को 200 लाइक्स, this is my motivation. आप लोग लाइक करोगे, कमेंट करोगे तो मेरे को समझेगा तुमको बेनिफिट कितना हो रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। मेरा मोटिवेशन तो उतना ही है तुम लोगों से, राइट। और कोई चीज़ अगर तुमको चाहिए तो क्या करना है, कमेंट बॉक्स में टाइप करके रखना। आई मेक श्योर कि हम उस पर कुछ कर सकते हैं। तो ग्रुप टू के लिए, ग्रुप टू के लिए सब कुछ वीडियोस है आपके पास, अकाउंट्स के है आपके पास, कॉस्टिंग के, एफएम के है, जो आपका ओएम एसएम ऑडिट है उसके बहुत जल्दी आ जाएंगे। ग्रुप वन वाले स्टूडेंट्स डोंट लूज होप, मैं बोल रही हूँ आप लोगों के लिए भी प्लानिंग चल रहा है, बहुत जल्दी कुछ ना कुछ जरूर आएगा। So stay tuned to the channel. और जो रिवीजन हम लोगों ने लिया है उसके नोट्स के लिए तुम लोगों को करना क्या है, क्लास का ऐप डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे के सारे लिंक है। जिन लोगों को कोर्स परचेज करना है उनके लिए भी हमारा क्लास AKASH AGARWAL CLASSES का प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है, आप लोग डाउनलोड करेंगे तो आपको कोर्सेज दिखेंगे, you can purchase from there. ठीक है, पक्का। Stay tuned to the channel. अगर कोई टेस्ट सीरीज आ रहा है, कोई नया रिवीजन आ रहा है, जैसे ग्रुप वन के लिए जो भी चीज़ें आप लोगों को मिलेगा, कैसे मिलेगा अगर आप चैनल से कनेक्टेड रहोगे तो। See you all, bye bye.